Hi friends, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका aadhar card kho gaya है और उसका आधार नंबर भी पता नहीं है और आधार में लिंक हुआ मोबाइल नंबर भी आपके पास नहीं है, तो फ्रेंड किस तरह से आप अपना आधार नंबर प्राप्त कर सकते हैं और उसे download कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको पूरा डिटेल्स बताता हूं कि अगर आपके पास aadhar card से जुड़ी कोई भी चीज नहीं है आपके पास, तो किस तरह से आप अपना आधार नंबर प्राप्त कर सकते हैं और उसे download कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर video pasand aaye तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड इसमें आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आप ये मत सोचिए कि हमारा आधार नंबर नहीं मिलेगा, आपका आधार नंबर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको पूरा डिटेल से बताता हूँ। तो फ्रेंड आधार नंबर को प्राप्त करने के लिए आपको aadhar card का जो कॉल सेंटर है उस पर फोन करना होगा। तो फ्रेंड स्क्रीन पर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, उस पर आपको कॉल करना होगा। कॉल करने के बाद फ्रेंड वो लोग रिसीव करेंगे और रिसीव करने के बाद आपसे प्रॉब्लम पूछेंगे कि आपको कौन सी प्रॉब्लम है। तो आप अपना प्रॉब्लम बता दीजिएगा कि हमारे पास कोई भी चीज नहीं है और हमें अपना आधार नंबर प्राप्त करना है। आधार नंबर मांगने के बाद फ्रेंड वो आपकी कुछ डिटेल्स मांगेंगे। डिटेल्स में आपका जो नाम है वो नाम पूछेंगे कि आपका क्या नाम है, अपना नाम बता दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेंगे कि आपका डेट ऑफ बर्थ कौन सा है, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ बता देना होगा। डेट ऑफ बर्थ बताने के बाद फ्रेंड वो पूछेंगे कि आपका जो एरिया का पिन कोड है वो कौन सा है, तो आप अपना जो पिन कोड होगा वो बता दीजिएगा कि वो हमारा पिन कोड है। तो फ्रेंड इसके अलावा भी कुछ डिटेल्स वो लोग पूछ सकते हैं, तो आपको सही सही बताना होगा। अगर आप सारी डिटेल्स सही सही बता देते हैं तो वो आपको एक इनरोलमेंट नंबर दे देंगे। तो फ्रेंड उस इनरोलमेंट नंबर को आपको कहीं पे नोट कर लेना होगा। उसके बाद आपको फोन काट देना होगा। तो फ्रेंड वो जो इनरोलमेंट नंबर दिए हैं उसका कुछ समय रहेगा, मतलब आधा घंटा उसका समय रहेगा, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाएगा। तो फ्रेंड उस आधे घंटे में फिर से आपको 1947 पे कॉल करना होगा। कॉल करने के बाद फ्रेंड वहां पे आपको लैंग्वेज चूज करना होगा, अपनी भाषा चूज कर लीजिएगा। भाषा चूज करने के बाद वहां पे ऑप्शन आएगा कि पंजीकरण करवा लिए हैं या अभी पंजीकरण नहीं करवाए हैं। तो फ्रेंड आपको चूज करना होगा फर्स्ट वाला, पंजीकरण करवा लिए हैं। करने के बाद फ्रेंड वहां पे आपको इनरोलमेंट नंबर वहां पे पूछेगा, तो आपको इनरोलमेंट नंबर वहां पे डाल देना होगा। इनरोलमेंट नंबर डालने के बाद फ्रेंड आपका जो आधार नंबर रहेगा वो आपके मोबाइल में ही सुनाई दे देगा, मतलब वहां से बोल देगा कि आपका आधार नंबर ये है। तो उस आधार नंबर को आपको सुन करके और कहीं पे लिख लेना होगा। तो फ्रेंड इस तरह से आप अपना आधार नंबर प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि किस तरह से आप अपना aadhar card मंगवा सकते हैं। इसके बाद आपको जाना होगा आधार की वेबसाइट पे, UIDAI पर, और वहां पर रिप्रिंट आधार का ऑप्शन आएगा। रिप्रिंट आधार पे क्लिक करके और आप अपना आधार नंबर डाल दीजिएगा।
आधार नंबर डालने के बाद फ्रेंड आपको वहां पे पचास रुपए लगेंगे और आपका जो आधार कार्ड है वो रिप्रिंट होकर के आपके घर पे चलाएगा। तो फ्रेंड रिप्रिंट में बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि वहां पे आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। तो फ्रेंड ऐसा नहीं है, रिप्रिंट करवाने के लिए आपका मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी नहीं है, आप कोई भी मोबाइल नंबर वहां पे डाल सकते हैं। तो फ्रेंड एक video में और बताऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा कि आधार कार्ड किस तरह से download कर सकते हैं और आधार कार्ड किस तरह से रिप्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने खोए हुए आधार कार्ड का नंबर प्राप्त कर सकते हैं और उसे अपने घर पे भी मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड ये रही छोटी सी video, अगर video pasand आएगा तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना ही, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।